Hi everyone, welcome back to my channel and welcome back to another makeup tutorial. So guys, आज का ये जो लुक है मैंने दिवाली के लिए क्रिएट किया है, तो आप इसे दिवाली festive makeup look भी कह सकते हैं। बहुत ही लाइट कुर्ता मैंने कॉटन का वेयर किया हुआ है एंड उसके साथ ये ब्यूटीफुल सी आईज़ का मेकअप कर रखा है, तो आप देख सकते हैं। होप सो कि आपको मेरी ये मेकअप वीडियो पसंद आए गाइज, एंड कैसा लग रहा है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइज़ देख सकते हैं, सबसे पहले मैं यहाँ Natural Glow का Toner ले रही हूँ, जिससे मैं अपने ओपन पोर्स को ब्लर करूँगी। तो ये मैंने Natural Glow का Toner अप्लाई कर लिया है फेस पर एंड इसको स्किन में अब्जॉर्ब होने दे रही हूँ अच्छे तरीके से। Then यहाँ ये मैं प्लम का सनस्क्रीन अप्लाई कर रही हूँ अपने पूरे फेस पर। आप जानते हैं कि सनस्क्रीन को स्किप नहीं किया जा सकता, तो मैंने ये अप्लाई कर लिया अपने फेस पर अच्छे तरीके से सनस्क्रीन को डैप डैप करके। Then उसके बाद मैं यहाँ पर Johnsons बेबी का क्रीम ले रही हूँ, क्योंकि विंटर्स आ गए हैं एंड हमें आ, अपने फेस को अच्छे से मॉइस्चराइज़ करना चाहिए, नहीं तो हमारा बेस जो है वो अच्छे से रेडी नहीं होगा। तो मैं यहाँ डॉट डॉट करके अपने पूरे फेस पर अप्लाई कर रही हूँ। फेस को अच्छे से मॉइस्चराइज़ करने के लिए मैं यहाँ पर ये बहुत ही लाइट वेट मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर रही हूँ। बहुत ही अफोर्डेबल क्रीम है एंड काफ़ी अच्छी क्रीम है गाइस। Then उसके बाद मैं यहाँ NY Bae का प्राइमर ले रही हूँ, ब्लर कर देगा ये मेरे ओपन पोर्स को। मैं अपनी T zone area, nose area, forehead and chin पर अप्लाई किया है मैंने इसे, जहाँ भी मुझे ओपन पोर्स की प्रॉब्लम है। Then यहाँ पर मैं STAY QUIRKY का ये लिक्विड FOUNDATION अप्लाई कर रही हूँ। ये आई थिंक 185 की बॉटल है गाइस, एंड आप देख सकते हैं कि मेरा शेड स्किन पर काफ़ी जा रहा है एंड काफ़ी अफोर्डेबल है। लो मीडियम कवरेज FOUNDATION है ये, काफ़ी अच्छी कवरेज तो नहीं देता। सो ये मैं ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से अपने फेस पर मिक्सअप कर ले रही हूँ। तो आप देख सकते हैं इसकी कवरेज बहुत लो लो है, मीडियम सी कवरेज दी है इसने, बट दिवाली पर इतना हैवी मेकअप कौन करता है, सो I thought कि यही अप्लाई करना चाहिए। Then उसके बाद मैं यहाँ as usual NY Bae का कंसीलर अप्लाई कर रही हूँ अपनी आईलिड पर। काफ़ी अच्छे से प्रोडक्ट मैं ले रही हूँ क्योंकि मुझे आई मेकअप थोड़ा सा वैसा डार्क करना है इसलिए। तो मैंने ये कंसीलर को अपनी आईज़ के जहाँ भी मुझे डार्क सर्कल पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम होगी वहाँ मैं अप्लाई कर लूँगी। ये नोज़ की ब्रिज पर, फोरहेड पर, चिन पर एंड अपने माउथ के साइड में जहाँ भी मुझे ऐसा लग रहा है कि थोड़ा डार्कनेस है वहाँ अप्लाई कर लिया है। एंड then चिक्स पर भी शेप देने के लिए तो ये देख सकते हैं मैंने अप्लाई कर लिया है कंसीलर अच्छे तरीके से। Then अब उसके बाद यहाँ पर मैं ब्रश की हेल्प से पहले अपनी आईज़ पर कंसीलर को सेट कर लूँगी बिल्कुल अच्छे तरीके से। तो आप देख सकते हैं ये ब्रश की हेल्प से मैं कंसीलर को अप्लाई कर ले रही हूँ जहाँ जहाँ भी लगा हुआ है कंसीलर। सो गाइज़ आप कंसीलर आपकी चॉइस है, आप कितना अप्लाई करना चाहते हैं, बट यहाँ मेरा फेस कुछ ज़्यादा ही ब्राइट हो गया है तो मैं इसको वेट स्पॉन्ज की हेल्प से सेट करूँगी अपने फेस के हिसाब से। तो देख सकते हैं कि सेट करने के बाद ये अच्छे से मेरे फेस पर मिक्सअप हो गया है एंड काफ़ी अच्छी कवरेज दी है। Then उसके बाद मैं अपनी आईब्रोज़ को सेट कर रही हूँ, क्रीज़ दे रही हूँ ताकि अच्छे से डायमेंशन निकल के आए। इसको भी मैं ब्रश की हेल्प से सेट कर ले रही हूँ। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से शेप आई है मेरी आईब्रोज़ की एंड बहुत क्लीन हो गया है। दोनों आईब्रोज़ को मैंने, दोनों आईज़ को सेट कर लिया। देन उसके बाद फेस को सेट करने के लिए मैं यहाँ फिटमी का कॉम्पैक्ट यूज़ कर रही हूँ गाइज़। ये भी काफ़ी अफोर्डेबल एंड अच्छा कॉम्पैक्ट है एंड काफ़ी अच्छा ब्रांड भी है। तो मैं डैप डैप करके अपनी आईज़ को सेट कर ले रही हूँ कॉम्पैक्ट की हेल्प से, ताकि कहीं भी हार्श क्रीज ना रह जाए कंसीलर के बाद। देन उसके बाद एक फ्लफ़ी ब्रश की हेल्प से अपने पूरे फेस को कॉम्पैक्ट की हेल्प से सेट कर रही हूँ। देन यहाँ बारी आती है आईब्रोज़ की। तो आईब्रोज़ के लिए एज़ यूजुअल मैं मैक की आईब्रो पेंसिल यूज़ कर रही हूँ, शेप दे रही हूँ अच्छे तरीके से अपनी आईब्रोज़ को। एंड मुझे पॉइंटेड आईब्रोज़ काफ़ी पसंद है इसलिए। देन उसके बाद स्पूली की हेल्प से इसे मैं सेट कर ले रही हूँ। तो देख सकते हैं आप मेरी आईब्रोज़ कितनी अच्छी निकल गए हैं। देन यहाँ पर मैं सी वी बी बी का आई शेडो पैलेट यूज़ कर रही हूँ एंड इसमें से एक लाइट वार्म शेड लेकर मैं अपनी क्रीज़ लाइन पर लगा रही हूँ। ब्रश की हेल्प से बहुत स्लो स्लो मुझे अपनी क्रीज़ को बिल्ड करना है, तो मैं बिल्ड कर ले रही हूँ, आप देख सकते हैं। और आपको भी इसी तरह धीरे धीरे करके ही क्रीज़ को सेट करना है। तो ये मैंने सेट कर लिया। देन उसके बाद हल्का सा डार्क ग्रे शेड लेकर मैं आउटर वी को एनहेंस करूँगी। मुझे आउटर वी को ब्लैक रखना है तो इसलिए मैं उस पर ज़्यादा काम कर रही हूँ एंड काफ़ी अच्छे से ग्रे शेड को लेकर धीरे धीरे करके अपनी आउटर वी को एनहेंस कर रही हूँ। देन उसके बाद ये ग्लैम ट्वेंटी वन का आया शेडो पैलेट लेके इसमें से एक ब्लैक शिमरी शेड लेकर अपनी आउटर वी को अच्छे से सेट कर रही हूँ। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा सा आउटर वी निकल के आया है, डायमेंशन मिल गई है, एक इफ़ेक्ट सा दे रहा है आइज़ पर धीरे धीरे करके। देन उसके बाद मैं इसको डैप डैप करके अपनी क्रीज़ में आगे बढ़ रही हूँ आइज़ की लिड के पास से। तो ये मैंने कर लिया है। देन उसके बाद कंसीलर की हेल्प से मैं फ़र्स्ट टाइम कट क्रीज़ बनाने की कोशिश कर रही हूँ गाइज़। मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आ, कैसा था ये। तो मैं यहाँ पर कंसीलर अप्लाई कर रही हूँ अपने इनर वाटर लाइन पर ताकि मैं हाफ लिड पर कट क्रीज़ बना सकूँ। तो ये मैं अप्लाई कर ले रही हूँ अच्छे तरीके से, देख सकते हैं आप। आपको भी बहुत स्लो स्लो अगर आप कट क्रीज़ क्रिएट करना चाहते हैं तो बहुत थोड़ा सा प्रोडक्ट लगाना होता है। देन उसके बाद ब्रश की हेल्प से उसको धीरे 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 करके ब्लेंड कर लीजिए। तो मैं ये हाफ आई लिड पर कट क्रीज़ बना रही हूँ। तो देख सकते हैं मैंने ब्रश की हेल्प से इसको सेट किया है काफ़ी अच्छे तरीके से, ताकि कहीं भी इधर उधर ना फैले। देख सकते हैं बहुत स्लो मोशन में ले जाकर तो ये दोनों को मैंने मिक्स कर दिया। अब आपको डिफरेंस दिख रहा होगा। देन उसके बाद एक ब्लू शेड फिंगर में लेकर अच्छे तरीके से मैं अपनी इनर आई के साइड में लगाऊंगी, क्योंकि मेरे कुर्ते में ब्लू शेड है तो मुझे ये ब्लू कलर लेना था। सो मैंने ये शिमरी शेड पिक किया है।
देन आप देख सकते हैं देन आप देख सकते हैं मैं क्लीन ब्रश की हेल्प से आ, सारे कलर्स को मिक्सअप कर ले रही हूँ। ये आउटर वी को भी अच्छे से सेट कर ले रही हूँ ब्रश की हेल्प से। तो अब आपको दिख रहा होगा आइज़ में फ़र्क, काफ़ी अच्छी डायमेंशन मिली है। देन ये गोल्ड शिमरी शेड लेके सेंटर ऑफ द आई मैं अप्लाई कर ले रही हूँ ताकि थोड़ा सा ना आइज़ अच्छे से दिखें। एंड फिर यही सेम शेड लेकर मैं इनर कॉर्नर को हाईलाइट कर रही हूँ। देन जो भी एक्सेस प्रोडक्ट गिरा है उसको मैं ब्रश की हेल्प से क्लीन कर ले रही हूँ अच्छे तरीके से। तो मैंने ये क्लीन कर लिया है। देन उसके बाद यहाँ मैं ग्लैम ट्वेंटी वन का आई काजल ले रही हूँ, अप्लाई कर रही हूँ अपनी लोअर वाटर लाइन पर। मैं थोड़ा सा डिफरेंट लुक चाहती थी, बहुत सॉफ्ट सा, सो आई थॉट कि ये ले लूँ। देन उसके बाद ये ब्लैक ग्रे कलर लेके मैं अपनी लोअर वाटर लाइन पर स्मच कर रही हूँ एक स्मोकी इफेक्ट के लिए, तो आप देख सकते हैं कर लिया। देन एक ये ब्लू शेड लेकर इनर वाटर लाइन को हाईलाइट कर रही हूँ क्योंकि मैंने ऊपर भी ब्लू शेड लगाया, सो आई थॉट कि ये अच्छा लगेगा। देन ब्रश की हेल्प से जो भी एक्सेस फॉल आउट हुआ है उसको रिमूव कर लूँगी मैं, देख सकते हैं अच्छे से कर लिया है मैंने क्लीन ताकि कहीं भी बेस पे ना रह जाए। देन उसके बाद ये हाइलाइटर लेकर स्टे क्वर्की का अपनी ब्राउ बोन को हाईलाइट करूँगी एक ब्रश की हेल्प से, तो मैं यहाँ पर हाईलाइट कर रही हूँ। देन ये ब्लू हेवन का लाइनर लेके मैं अपने आईज़ पर लाइनर से विंग क्रिएट कर रही हूँ, एक स्मॉल विंग आप देख सकते हैं। अच्छे तरीके से मैंने लाइनर को अप्लाई कर लिया है। देन उसके बाद ये स्टे क्वर्की का ब्लश लेकर मैं अपने चिक्स पर लगाऊंगी ब्लशी लुक देने के लिए। तो देख सकते हैं बहुत इजी एंड बहुत सॉफ्ट तरीके से मैंने ब्लश को अप्लाई किया है। आपको भी धीरे धीरे बिल्ड करना है दोनों चिक्स पर। देन उसके बाद ये हाइलाइटर लेकर मैं अपनी चिक बोन को हाईलाइट करूँगी, जहाँ भी मुझे हाईलाइट चाहिए मैं वहाँ लगाऊंगी। देन उसके बाद फोरहेड, यहाँ पर अपर लिप्स के ऊपर, देन चिन पर, मतलब जहाँ भी चाहिए। देन उसके बाद ये एक लिप पेंसिल लेकर मैं अपने लिप्स को आउटलाइन करूँगी, अच्छे तरीके से शेप दूंगी, जो कि बहुत ज़रूरी है शेप देना। देन उसके बाद ये मनीष मल्होत्रा की माई ग्लैम लिक्विड लिपस्टिक है, बहुत ही प्यारा न्यू शेड है, मैं इसको अपने लिप्स पर अप्लाई कर रही हूँ गाइज। आइज़ थोड़ी बोल्ड है तो आई थॉट कि मुझे लिप्स को थोड़ा सा न्यूड रखना चाहिए, तो मैंने कर लिया है, देख सकते हैं। एंड ये काफ़ी प्यारा सी शेड है एंड बहुत ही अच्छा फॉर्मूला है इस लिक्विड लिपस्टिक का। बट आई थिंक थोड़ा सा पिंक टच देने के लिए मैं यहाँ पर ये आई थिंक फैशन ब्यूटी करके कोई ब्रांड ब्रांड है उसकी लिक्विड लिपस्टिक अप्लाई कर ले रही हूँ अपने लिप्स पर। देन उसके बाद बारी आती है फॉल लैशेज़ की, तो ये मैंने ऑफ कैमरा लगा लिया, आप देख सकते हैं लैशेज़ लगाते ही बिल्कुल आई लुक का ड्रामा ही चेंज हो गया। देन उसके बाद यहाँ मैं ब्लू हेवन का मस्कारा अप्लाई कर रही हूँ अपने आई लैशेज़ पर अच्छे तरीके से। सो गाइस देख सकते हैं फॉल्सीज लगाने के बाद पूरा लुक चेंज हो गया है। देन मैंने कर लिया कपड़े चेंज एंड ये है मेरा फाइनल लुक। एंड ये इयरिंग आपको कैसे लग रहे हैं मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, क्योंकि मुझे तो बहुत ही अच्छे लगे हैं। तो आपको मेरा आज का ये लुक कैसा लगा, दिवाली festive makeup look, अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को शेयर करना ना भूलें, एंड आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सो गाइज़ कैसा लग रहा है मेरा ये होल लुक मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइज़, बाय।